हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी और पिछले वीडियो में हमने बात करी थी antacids के बारे में। हमने अच्छे ढंग से पढ़ा था कि भाई antacids क्या होती हैं, ठीक है, इसकी आइडियल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं और इसके क्या-क्या इसकी क्लासिफिकेशन होते हैं और कॉम्बिनेशन में हम इसे क्यों देते हैं और क्या-क्या ऐसे कंपाउंड है जो हम कॉम्बिनेशन में दे सकते हैं antacid को। आज हम उसमें कुछ ड्रग हैं जो antacid में, अब ड्रग तो इन्हें नहीं बोलेंगे हम, अब तो इन्हें क्या बोलेंगे, इन्हें बोलेंगे हम क्या पढ़ रहे हैं Pharmaceutical Inorganic Chemistry. तो ये कुछ Pharmaceutical Inorganic Compounds हैं। तो आज हम जो पहला कंपाउंड है हम पढ़ेंगे सोडियम, अब देखिए बाइकार्बोनेट पढ़ेंगे हम वैसे ही जैसे हम हमेशा पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। हम पढ़ेंगे Sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है सोडियम Na बाई, अब देखिए मैंने क्या बोला, बाई मैंने पहले भी बताया था, बाई तब आता है जब हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन को बाई भी बोलते हैं। Sodium bicarbonate CO3, sodium bicarbonate NaHCO3, molecular weight 84.01 gram निकाल सकते हो इजीली आप। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट, मैं ये लिखता नहीं था लेकिन आज लिख रहा हूँ, सिनोनिम, ठीक है, सिनोनिम। अब देखिए सिनोनिम मतलब उपनाम, अब देखिए क्या बोला मैंने, सिनोनिम मतलब उपनाम। कैसे? <clears throat> अब देखिए इसको आप, मैंने आपको पहले बताया था, यहाँ पर आप हाइड्रोजन भी बोल सकते हो, हाइड्रोजन नहीं, हाइड्रोजन है तो हम बाई लगा रहे हैं, तो इसको हम सोडियम, सोडियम, अब ये क्या है, हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब देखिए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोल सकते हैं। अगर पेपर में आ गया सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के बारे में बताओ तो आप ये नहीं बोल सकते कि आशीष ने तो ये बताया ही नहीं था हमें वीडियो लेक्चर में। क्यों? क्योंकि कभी-कभी Sodium bicarbonate के बदले पेपर में सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी आ जाता है। कभी-कभी एक नाम और है इसका बड़ा प्यारा, ये आपने सबने सुना होगा, बेकिंग सोडा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बेकिंग सोडा का केमिकल नेम क्या है, केमिकल स्ट्रक्चर क्या है, बहुत कुछ पूछा जा सकता है इस नाम में। बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा, आपने देखा होगा ना, हम खाने में डालते हैं सोडा। तो यह है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर वेट और सिनोनिम, ठीक है। अब हम इसकी बात करते हैं, अब हम बात करते हैं इसमें फिजिकल प्रॉपर्टीज की, ठीक है। अब हम बात करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज की, सॉरी मेथड ऑफ प्रिपरेशन की। हम बात करते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की।
अगर हम मेथड ऑफ प्रिपरेशन की बात करें, दो मेथड हैं इसके। पहला है सॉल्वे अमोनिया मेथड। अब देखिए सॉल्वे अमोनिया मेथड बहुत इजी मेथड है। दूसरा है लेबोरेटरी मेथड। तो हम सबसे पहले सॉल्वे अमोनिया मेथड के बारे में बात करते हैं। इस मेथड में क्या होता है, हम <clears throat> जो अमोनिया वाटर है उसमें जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस पास करते हैं और हमें प्रेसिपिटेट मिल जाते हैं डायरेक्ट किसके, कार्बन डाइऑक्साइड के। अब ये तो मैंने ऐसे बता दिया, लेकिन रिएक्शन ये दो स्टेप में होती है, ठीक है। स्टेप, स्टेप वन, अब देखिए स्टेप टू। स्टेप वन में क्या होता है, स्टेप वन में क्या होता है, मैंने आपको क्या बताया, हम किसकी रिएक्शन करते हैं, अमोनिया की रिएक्शन, अमोनिया वाटर, ठीक है। अमोनिया वाटर मतलब किससे करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड से, मतलब C O two plus ammonia water, मतलब वाटर में अमोनिया मिक्स किया है हमें, H two O plus ammonia N H three, ठीक है। तो क्या मिलेगा हमें, अब बताइए क्या मिलेगा हमें, आ, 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 इसमें देखिए ये हाइड्रोजन, यहाँ पर कितने हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन यहाँ ऑक्सीजन वाले के पास चला गया, इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन अपनी फैमिली में चला गया, ठीक है, ये हाइड्रोजन वाले के पास चला गया, ये ऑक्सीजन वाले के पास चला गया, तो ये हाइड्रोजन इधर चले गया, तो यहाँ क्या हो गया, एन एच फोर। अब देखिए ये हाइड्रोजन यहाँ चले गया तो क्या हो गया, एन एच फोर, और ये यहाँ चला गया तो यहाँ पर क्या हो गया, सी ओ थ्री, और जो बीच में रहा, अब यहाँ, यहाँ कितने थे, दो हाइड्रोजन थे, एक ऑक्सीजन था, एक ऑक्सीजन यहाँ चले गया, यहाँ से गायब हो गया, एक हाइड्रोजन इधर चले गया, यहाँ से गायब हो गया, तो बचा क्या, हाइड्रोजन तो बीच में था, तो इसको बीच में लिख दो। ये तरीका बता दिया याद करने का। तो इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है, मैंने बताया था एन एच फोर जहाँ पर होता है, एन एच फोर मतलब अमोनियम सॉल्ट। अब देखिए मैंने क्या बोला, अमोनियम, एन एच थ्री मतलब अमोनिया, ठीक है। क्यों एन एच एन नाइट्रोजन तो तीन उसके साथ कर रहा है, अगर नाइट्रोजन एक के साथ कर रहा है तो यहाँ पर अब ये आ जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। खैर तो ये अमोनियम, ये क्या है, हाइड्रोजन लगा है ना, बाई क्यों, sodium N A H C O three, ये याद रखना आप। अब एन ए के बदले एन एच थ्री है तो अमोनियम, एन एच फोर है तो अमोनियम बाई कार्बोनेट। अब देखिए कितना इजी है, अमोनियम बाई कार्बोनेट, ठीक है, अमोनियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब उसके बाद क्या है दूसरा, स्टेप टू। स्टेप टू में क्या होता है, ये ही अमोनियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या बाई कार्बोनेट की रिएक्शन हम किससे कर लेते हैं, किससे कर लेते हैं, NaCl sodium chloride से। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर सोडियम चाहिए। तो क्या हो जाएगा, अब बताइए क्या होगा, अब आप खुद खुद बताइए क्या होगा। <clears throat> तो इसमें क्या हो जाएगा, आपको तो ये चाहिए, ठीक है, तो यहाँ से NH आएगा निकलेगा बाहर और यहाँ से Cl निकलेगा, ये दोनों मिल जाएंगे, तो NH4Cl plus NH, अभी बाकी आ जाएगा NaHCO3। अब देखिए ये क्या है, अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम पढ़ा ना हमने, NH4 ammonium पढ़ा, तो यहाँ भी अमोनियम रहेगा, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अगर आपको ये रिएक्शन समझ में नहीं आई तो आप क्या कर सकते हैं, अब देखिए मैं क्या बताऊंगा आपको, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। आपको ये रिएक्शन ये तो समझ में आ गया, इसको आप ऐसे मत लिखिए, इसको आप अगर आपको ऐसे कंफ्यूजन हो रहा है तो आप यहाँ लिख दीजिए स्टेप वन। अब देखिए मैं क्या करूँगा, स्टेप वन में आपने ये दिखा दिया, यहाँ पर आपने क्या दिखाया, ये इसके पास गया था, ये इसके पास गया था, तो ये क्या हो गया था, NH4HCO3। इसको NH5CO3 मत लिख देना कि एच एच है जोड़ देते हैं दोनों को ना, ऐसा नहीं, ठीक है। स्टेप टू, अब आप यहाँ पर लिख दीजिए, यहाँ पर लिख दीजिए स्टेप टू, ठीक है, स्टेप टू आपने यहाँ लिख दिया। तो ये जो इसकी रिएक्शन किससे करोगे आप, NaCl से, NaCl plus NH4HCO3। अब देखिए ये और इजी हो जाएगा, इतना बाहर निकाल दीजिए, NaHCO3 क्या बचा, ये Na ये HCO3, तो क्या बचा N NaH, अब देखिए plus NH4Cl ammonium chloride. तो हम हमको जो चाहिए था ये हमको यहाँ पर मिल गया, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ये है इसकी पहली मेथड जिसका नाम है सॉल्वे अमोनिया मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, अमोनिया वाटर के साथ रिएक्ट करवाते हैं किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को, प्रेसिपिटेट मिलते हैं किसके, Sodium bicarbonate के। मतलब पहले तो अमोनियम उसके मिलते हैं, हाइड्रोजन कार्बोनेट के मिलते हैं, अमोनियम बाइकार्बोनेट के मिलते हैं, फिर उसको NaCl से हम रिएक्ट करवाते हैं, ठीक है। अब इसकी दूसरी जो मेथड है, अब देखिए मेथड ऑफ प्रिपरेशन में ही हम इसकी सेकंड मेथड पढ़ रहे हैं, ठीक है। जो इसकी दूसरी मेथड है वो है लेबोरेटरी मेथड। अब देखिए कितनी प्यारी मेथड, लेबोरेटरी मेथड, लैब में हम इसे कैसे बनाते हैं, ठीक है। अब लेबोरेटरी मेथड पढ़ने के लिए हम क्या करेंगे, सेम हमने पिछले बार किससे रिएक्शन करवाया था, अब देखिए हमने पिछली बार किससे रिएक्शन करवाया था, CO2 plus H2O plus NH3।
Sorry Na two C O three. इस बार हम Na two C O three के करवाएंगे। पिछली बार हमने किससे करवाया था? एन एच थ्री से, अमोनिया वाटर लिया था ना हमने पिछली बार। तो इस बार हम क्या ले रहे हैं? Na two C O three ले रहे हैं। N A two C O three क्या होता है? अब हम अभी हम क्या पढ़ रहे हैं? N A H C O three, तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब हाइड्रोजन इसमें है नहीं तो सोडियम कार्बोनेट, ये क्या हो जाएगा? सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट की रिएक्शन हम किससे कर रहे हैं? सी ओ टू और एच टू ओ से कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए तो क्या होगा, अगर इसको प्रॉपर अगर आपको लिखना है इस मेथड में आप क्या लिखोगे, कैसे करोगे? अगर आपको लिखना है तो आप ये लिखोगे कि हम जो सोडियम कार्बोनेट को जो है आ, हम क्या सेचुरेट करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ और उसके बाद देन उसे कूल करते हैं। अगर आपको प्रॉपर वैसे लिखना है आप ऐसे भी लिख सकते हो। हम क्या लेते हैं, सोडियम सोडियम कार्बोनेट प्लस उसकी रिएक्शन हम सी ओ टू से करवा रहे हैं, उसके बाद उसे हम कूल कर रहे हैं। अब कूल, अब देखिए कूल कर रहे हैं मतलब भाई जब उसे हम फ्रीज में रखेंगे तो उसमें क्या ऐड होगा, वाटर के मॉलिक्यूल ऐड होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। यहाँ पर हमें दो मोल मिल रहे हैं N A H C O three के। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखिए मैं ऐसे लिखता नहीं हूँ, लिख रहा हूँ, लेकिन क्यों? क्योंकि इस रिएक्शन को ही आगे पीछे ऊपर नीचे करके आपके आगे जाके तीन रिएक्शन और बन रहे हैं, ठीक है। कैसे बन रहे हैं वो मैं आगे बताऊंगा आपको। अब आप एक बार ध्यान से समझिए, ये दो मोल N A H C O three के कैसे मिल रहे हैं, इसको बड़ा ध्यान से देखिए। अभी N A H C O three के दो मोल है, मतलब कहने का मतलब क्या है कि N A H C O three, N A H C O three. अब देखिए इसको ऐसे भी बना सकते हो, ठीक है। N A S C O three, N A S C O three, two N A S C O three का मतलब क्या है, N A S C O three दो बार है। अब दो बार है मतलब अब कैसे आया, अब ध्यान से समझिएगा। दो एन ए तो यहां से आ गए, एन ए टू है ना, तो एक एन ए यहां से आ गया, एक एन ए यहां से आ गया। ये दो एन ए कहां से आ गए, इस दो एन ए से आ गए। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मैं आपको बता रहा हूं कि ये two N A S C O three कैसे आया। तो यहां पर दो सोडियम थे, तो दो सोडियम तो ये हो गए इसमें। अब बचा, अब क्या बचा, सी ओ थ्री, और ये क्या है, सी ओ थ्री। अब क्या बचा, H C O three, H C O three, तो ये आ गया एच सी ओ थ्री। नहीं समझ आया? अब देखिए कोई बात नहीं, मैं दोबारा बताता हूँ, मैं दूसरे तरीके से बता देता हूँ अगर आपको ऐसे समझ नहीं आया है तो। इसको आप अगर कॉपी पेन लेके करेंगे तो आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएगा। N A two C O three, देखो इसमें क्या है, अगर आपको ऐसे समझ नहीं आ रहा है तो आप इसे ऐसे समझ लीजिए कि ये जो ऑक्सीजन है ये अपने ऑक्सीजन के पास चला गया, जैसे ये इसके पास चला गया, यहाँ क्या बचा, सी ओ थ्री, यहाँ पर क्या बचा, सी ओ थ्री। फिर ये हाइड्रोजन कहाँ, यहाँ पर कितने हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, दो मोल N A H C O three के निकालने हैं। ये कितने सोडियम है, एक सोडियम, दो सोडियम, ठीक है। तो दो मोल सोडियम के तो यहाँ से हो गए, तो दो मोल सोडियम के टू एन ए तो ये हो गया, ठीक है। एच दो एच हैं, ठीक है, दो एच तो एच हो गया, मतलब दो एच मतलब टू इंटू दो बार है, N A C O three, N A C O three दो बार है, तो दो एच ये हो गए, ठीक है। और बाकी क्या बचा, सी ओ थ्री, एक सी ओ थ्री ये है क्योंकि ये यहाँ चले गया था तो सी ओ थ्री हो गया था, और एक सी ओ थ्री ये है तो सी ओ थ्री, तो ये हो गया two N A H C O three. अब अभी भी कोई डाउट, डाउट है आपका? नहीं है, कोई बात नहीं। अभी भी डाउट है तो आप या तो कमेंट कीजिए, मैं फिर और अच्छे तरीके से बताऊंगा, या फिर आप खुद इसको एक बार बनाइए, कॉपी पेन लीजिए। जब भी मैं आप नोट्स, जब भी मैं क्लास लेता हूँ, अब देखिए मैं क्या बोलूँगा, जब भी मैं क्लास लेता हूँ तो आप क्या कर कीजिए, कॉपी पेन लेके बैठिए, बैठा कीजिए। खैर, तो ये हो गया आपका लेबोरेटरी मेथड, ठीक है। तो इससे हमें क्या मिलता है, Sodium bicarbonate के दो मोल मिल-, मिलते हैं, दो मोल निकलते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका, ये मैंने याद करने का तरीका भी आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं इसके आगे के टेस्ट की, ठीक है, फिजिकल टेस्ट की। अब हम बात करते हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की। देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में क्या लिखूं क्या इनको, फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर होता है, ठीक है। एल्कलाइन लिटमस पेपर में जो एल्कलाइन नेचर ये शो करता है, ठीक है। ऐसे करके कुछ भी आप, आपको पता है antacid है तो एल्कलाइन ही होगा, ये आप लिख सकते हो, ठीक है। इसमें दूसरा ये है कि ये इनसॉल्युबल, स्लाइटली सॉल्युबल होता है वाटर में और इनसॉल्युबल होता है अल्कोहल में, तो ये सॉल्युबल होता ही नहीं है, ठीक है। मेन है इसमें केमिकल प्रॉपर्टीज़, ठीक है। अब देखिए केमिकल प्रॉपर्टीज़ में हम क्या पढ़ेंगे। केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ने से पहले मैं आपको एक रिएक्शन बताऊंगा जो हमने अभी पहले जस्ट पढ़ी थी, मैंने वो मिटानी नहीं चाहिए थी, गलती से मिटा दी, ठीक है। वो क्या था, हमने क्या पढ़ा था अभी जस्ट फिजिकल लेबोरेटरी मेथड में हमने क्या पढ़ा था, N A two C O three plus, ये पढ़ा था ना हमने, H two O plus C O two, इसके साथ हम रिएक्शन करवा रहे थे, हमें दो मोल मिल रहे थे N A H C O three के। अब सेम ये रिएक्शन यहाँ भी होगी, केमिकल प्रॉपर्टीज में भी ये रिएक्शन, लेकिन अभी हम यहाँ से इधर को पढ़ रहे थे, अब हम इधर से इधर को पढ़ेंगे, ठीक है। रिवर्सिबल रिएक्शन है ये, ठीक है। अब इसमें हम क्या पढ़ेंगे, अपॉन हीटिंग, जब हम इसको हीट करते हैं, किसको, Sodium bicarbonate को हम हीट कर रहे हैं, ये हीट का साइन हो जाता है, तो ये ब्रेक हो जाएगा किसमें, Sodium carbonate वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज करेगा, ठीक है। तो ये और ये सेम है, कोई दिक्कत है इसमें? कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हो गया आपका। अभी एक बार और आएगी ये सेम रिएक्शन, एक बार और आएगी आइडेंटिफिकेशन टेस्ट में, ठीक है। तो ये है इसका पहला, ये आपको समझ में आ गया, ये पहली केमिकल प्रॉपर्टीज है इसकी। दूसरी केमिकल प्रॉपर्टी क्या है, अगर हम इसको N A H C O three को, Sodium bicarbonate को, ठीक है, Sodium bicarbonate, अगर हम Sodium bicarbonate को एसिड के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो सॉल्ट बनता है। कैसे? Sodium bicarbonate NaHCO3 की रिएक्शन हम एसिड से कर रहे हैं, H2SO4 से कर लो, HCl से कर लो, दोनों से करेंगे हम, पहले H2SO4 से करते हैं, ठीक है। अगर H2SO4 से करेंगे तो क्या बन जाएगा, अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर बन रहा है Na, ठीक है, H, तो ये बनेगा Na2SO4 sodium sulphate और HCO3 के दो मोल निकल रहे हैं, HCO3, HCO3, ठीक है। ये क्या बन जाएगा, Na2SO4 sodium sulpho plus water plus CO2 gas. ये क्या है, सॉल्ट है, सोडियम सल्फेट सॉल्ट बना रहा है, ठीक है। ये हो गया एक रिएक्शन। और इसकी अगर हम, ये तो पहला, अगर हम दोनों में से एक लिखनी है, कोई ज़रूरी नहीं है आप दोनों लिखो। इसकी अगर हम रिएक्शन करेंगे किसके साथ, HCl के साथ, ठीक है, दो मोल HCl लो तो भी हमें क्या मिलेगा, NaCl, दो mole NaCl plus H2O plus CO2 gas मिलेगी। अब ये देखिए, अब आप इससे लिखिए, इससे, दोनों में से आपको एक लिखना है। तो ये है आपकी रिएक्शन, ठीक है। अच्छा, इसमें ये दो हो रहा है, कोई बात नहीं, इनबैलेंस हो रहा है तो इसको आप इसको बैलेंस कर दीजिए, दो दो मोल ऐड कर दीजिए इसमें, ठीक है। अब देख लीजिएगा रिएक्शन बैलेंस है, ठीक है। तो यह है इसकी केमिकल प्रॉपर्टी। इन दोनों में से आप या तो इसको लिखिए तो इसको हटा दीजिए, इसको लिखिए, मतलब दोनों में से एक लिखना है आपको, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में, ठीक है। हम बात करते हैं इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में। अब मैं इसको नहीं मिटा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ये तो सेम है। हम बात करते हैं आइडेंटिफिकेशन टेस्ट। अगर हम आइडेंटिफिकेशन टेस्ट की बात करें तो जब भी हम इसे हीट देते हैं, बॉईल करते हैं, ठीक है, बॉईल करते हैं तो जो है CO2 release होगी। ये इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट है। अगर हम Sodium bicarbonate को बॉईल करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है निकलेगी। इसको हमें कैसे पता लगेगा? जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, मतलब अगर जैसे हमने डाला, इसको बॉईल करा तो बुदबुदाहट होगी। अब देखिए मैंने फिर लिख दिया बुदबुदाहट, ठीक है, इफरवेसेंस। तो ये जो बुदबुदाहट है ये किसका एग्जाम्पल है? कार्बन डाइऑक्साइड का एग्जाम्पल है, ठीक है। यह है आपका इसका आइडेंटिफिकेशन टेस्ट। अब हम बात करते हैं, अभी मैंने फिर वो गलती से मिटा दिया HCl वाली रिएक्शन, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बाद हम पढ़ते हैं इसका एसे, क्योंकि स्टार मार्क है, एसे तो पढ़ना जरूरी है। एसे में क्या है, इसमें बहुत ईजी है। एसे में, एसे में हम क्या क्या करेंगे, सब्सटेंस को लेंगे, N A two, sorry, N A H C O three, ठीक है, उसकी रिएक्शन हम किसके साथ करेंगे, 0.1 नॉर्मल एच सी एल के साथ, ठीक है, 0.1 नॉर्मल किसके साथ, एच सी एल के साथ 2 मोल। अभी हम ले रहे थे ना, पहले हमने किया था, तो क्या मिल रहा था हमें, एन ए सी एल के 2 mole plus H two O plus C O two, yes. तो ये है इसका ऐसे। अब इसमें जो हम लेंगे इंडिकेटर, वो लेंगे methyl orange, methyl orange as in indicator लेंगे, ये भी लिख देना आप इंडिकेटर, ठीक है। तो ये हो गया इसका ऐसे, ठीक है। ऐसे के बाद हम बात करते हैं इसके यूजेस के। अब यूजेस क्या क्या हो सकते हैं इसके, आप खुद बताइए यूजेस क्या क्या हो सकते हैं इसके। यूजेस की बात कर लेते हैं हम। कुछ चीज़ें तो इंपॉर्टेंट, जैसे इसका एक तो एस्ट्रिंजेंट के तौर पे यूज़ होता है, सॉरी क्या बोलते हैं, antacid के तौर पे यूज़ होता है, ठीक है। दूसरा इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेसनर, ठीक है, या इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेसमेंट ट्रीटमेंट में या थेरेपी में भी ये यूज़ होता है। सोडियम और बाइकार्बोनेट आयन की डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए ये यूज़ होता है, ठीक है। इसका 3.5% वेट बाय वॉल्यूम का जो सॉल्यूशन है ये आई लोशन के लिए काम आता है, आई लोशन, ठीक है। और इसका 5% वेट बाय वॉल्यूम जो सॉल्यूशन है ये अपना ईयर ड्रॉप के लिए, ईयर ड्रॉप्स के लिए यूज़ होता है। तो ये है इसके कुछ यूजेस, ठीक है। हमने पढ़ा Sodium bicarbonate हमारा ख़त्म हो चुका है, ठीक है। अब हम दूसरी ड्रग पढ़ते हैं। नेक्स्ट ड्रग है aluminium hydroxide, और ये क्या है, जेल, aluminium hydroxide gel है। चूंकि ये जेल है, पहले तो इसका, इसके मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो सकता है, aluminium hydroxide A L O H का होल थ्राइस, ठीक है, मॉलिक्यूलर वेट 77.99 ग्राम, ठीक है। अब देखिए इसमें कंपोजिशन, अब देखिए ये जेल है ना, कंपोजिशन इसमें क्या क्या होता है, इसमें रहता है, इसमें रहता है एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम कार्बोनेट plus aluminium oxide, ये दो तो इसमें प्रेजेंट रहती है, ठीक है। और एक चीज इसमें और प्रेजेंट रहती है, उसका नाम है, ये आपने सुना होगा, सोडियम बेंजोएट, ये तो आपने बहुत सुना होगा, ठीक है। ये क्यों यूज करते हैं हम, ये बहुत अचार में भी यूज होता है ये, ठीक है, <clears throat> कुछ ऐसे खटाई वाली चीज़ों में भी ये यूज़ होता है। आपने चिप्स वगैरह के पैकेट में भी बहुत जगह इसका नाम सुना होगा। ये प्रिजर्वेटिव है, प्रिजर्वेटिव। अब प्रिजर्वेटिव किस बला का नाम है? प्रिजर्वेटिव क्या करते हैं, जब हम किसी कंपाउंड को, किसी चिप्स को, किसी पैकेट को, किसी भी ऐसी चीज़ को जो ख़राब हो सकती है, जिसके देयर विल बी चांस कि वो ख़राब हो जाए, तो हम उसको उसमें प्रिजर्वेटिव ऐड कर देते हैं। प्रिजर्वेटिव क्या होता है, इसको प्रिजर्व करके रखता है, ठीक है, नाम से पता लग रहा है, प्रिजर्व करके रखता है, सहेज के रखता है, संभाल के रखता है, इसमें माइक्रोबियल ग्रोथ नहीं होने देता। तो ये एंटी माइक्रोबियल एजेंट के तौर पर यूज होता है। एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स क्या होते हैं, जो माइक्रोबियल ग्रोथ को, उसमें माइक्रोब्स, कीटाणु, जीवाणु ये नहीं ग्रो होने देता है, उसे बोलते हैं <clears throat> प्रिजर्वेटिव। तो सोडियम, सोडियम बेंजोएट यहाँ पर यूज हो रहा है, एज अ प्रिजर्वेटिव यूज हो रहा है। तो इसमें क्या क्या है आपके, आपके पास, एल्यूमिनियम कार्बोनेट, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और सोडियम बेंजोएट, ये तीन इसमें aluminium hydroxide gel में, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में कि ये कैसे जो है इसका, मैं एक बार पूरा लिख लेता हूँ इसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन कैसे है, ठीक है। इसमें देखो हम क्या करते हैं बेसिकली अगर देखा जाए तो, तो ये है इसकी पर्टिकुलरली रिएक्शन। अब इसमें होता क्या है मैं एक बार आपको बता देता हूँ। जो ये A L two S O four है, हम क्या करते हैं A L two S O four में ये क्या है, पोटाश एलम, पोटैश एलम, कोई इसका formula K two S O four dot A L two S O four का होल ट्राइस ऐसे करके भी लिखते हैं, ठीक है। K two S O four L two S O four का whole thrice dot twelve S two ऐसा होता है, लेकिन आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, बात एक ही है, ठीक है। दो मोल आप पहले ही कॉमन ले ले रहे हो, छोड़ो उसको, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, जो सोडियम कार्बोनेट है, मैंने आपको बताया था ये क्या होता है, N A two S O four, N A two C O three, sodium carbonate. इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कर रहे हैं, पोटाश एलम के साथ। कैसे कर रहे हैं, देखो इसको हम पहले बॉईल करके रख देते हैं, इसको हमने बॉईल करके रख दिया और ऊपर से जो है इसमें हम फिटकरी, अब देखिए मैंने क्या बोल दिया, फिटकरी, एलम को फिटकरी भी बोलते हैं, इसको हम डालते हैं और इधर से ग्लास रॉड से हम इसे स्टर भी करते रहते हैं, तब तक डालते रहते हैं जब तक कंप्लीटली जो सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड, मतलब जो बुदबुदाहट है, ठीक है, मैं बार बार बुदबुदाहट नहीं लिखूंगा, तो जो बुदबुदाहट है जो उसकी, ठीक है, इफरवेसेंस है जो, वो ख़त्म ना हो जाए। उसके बाद जो है हम इसे फिल्टर करते हैं और वॉश करते हैं, ठीक है, दो बार हॉट वाटर से। तो ये जब हम फिल्टर करते हैं जो ऊपर आया है वो प्रोडक्ट होता है aluminium hydroxide. ये है आपके पास, नहीं कहाँ चला गया, ये है आपके पास, ठीक है। अब इस रिएक्शन को देखो ध्यान से, ए, Na2, ये देखिए। अब इस रिएक्शन को आप अगर ध्यान से देखो, ठीक है, इसमें क्या है, बस आप ये देख लो कि ये जो रिएक्शन है ये बैलेंस है या नहीं है। बैलेंस है तो इसका मतलब रिएक्शन सही लिखी अब बैलेंस है कैसे देखोगे, हम देखेंगे इसमें, ध्यान से देखना आप, क्योंकि बड़ी रिएक्शन है तो समझने में थोड़ा टाइम लगेगा आपको, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आ रही है तो कमेंट कीजिए, वैसे आपको समझ आ जाएगी। तीन <clears throat> सोडियम है, तीन सोडियम है, बराबर हो गया, एक सी ओ टू है, सी ओ थ्री है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, तीन सी ओ टू है। अब देखिए आप इसको ऐसे भी तोड़ तोड़ के भी लिख सकते हैं, ठीक है, तोड़ तोड़ के भी समझ सकते हैं। ये तो हो गया सेटिस्फाइड, अभी ये नहीं हो रहा, इसको रुक जाओ, ठीक है। Two K A L, two K A L, ठीक है, के टू दो पोटेशियम हो गए, टू के दो ए एल हो गया, तो टू के ए एल कंप्लीट हो गया आपका, ठीक है। अब है एस ओ फोर का होल ट्राइस, एक एस ओ फोर ये है, एक एस ओ फोर ये है, तो एस ओ फोर का होल ट्राइस भी कंप्लीट हो गया। अब तीन एच टू ओ, तीन एच टू ओ का लोचा हो रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर क्या है, तीन सी ओ टू है, मतलब हमारे पास कुल कितने ऑक्सीजन है, कितने हाइड्रोजन है, कितने कार्बन है, ऐसे लिख लो आप, ठीक है। तीन आपके पास, देखो ऐसे समझ लो इसको, तीन आपके पास क्या है, कार्बन है, ठीक है, ऑक्सीजन कितने हैं, तीन ये है, तीन ये है, नाइन, ऑक्सीजन नौ, एक, तीन ये है, नौ, बारह, ऑक्सीजन कितने हैं, बारह, ठीक है। नहीं लेकिन ये तो पूरा हो गया ना आपका, एक सेकेंड रुकिए, अब दोबारा से देखिए, मेरे को दोबारा से बताइए, बताने दीजिए। तीन एन ए टू हो गए हैं, सोडियम आपके दो हो चुके हैं, ठीक है, ये आपका हो चुका है, के टू आपका हो चुका है। अच्छा ये ओ एच का होल थ्राइस भी तो है इधर पे, ये तो हमने गिना ही नहीं था, ठीक है, ओके। तो हमारे पास कितने कार्बन थे, तीन कार्बन थे, ठीक है। ऑक्सीजन कितने हैं हमारे पास, नौ, बारह, ठीक है, और हाइड्रोजन कितने हैं हमारे पास, छः हाइड्रोजन है। अब गिनिए इसको, अब इधर कितने हैं, इस साइड, इस साइड, ये तो इस साइड हो गया, अब इस साइड कितने हैं, अब ये यहाँ तक हमने गिन, यहाँ तक हमारा पूरा सेटिस्फाइड हो गया, इतने में हमको देखना है ये, ठीक है। ऑक्सीजन कितने हैं अभी, तीन ये हो गए, ठीक है, छः, नौ पूरे हो गए, नौ है ऑक्सीजन, इधर बारह है। अब देखिए कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, नहीं देखो टू ए एल है ना, तो थ्री टू जा सिक्स, तो ये कितने हो गए, छः, और ये कितने हैं, नौ, थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, और थ्री जा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स सिक्स क्या हो गए, बारह हो गए। कैसे, ये ओ एच है ना, हम ओ गिन रहे हैं अभी सिर्फ, ठीक है, अब ध्यान से समझिएगा, मैं भी कंफ्यूज हो गया इसमें, बताइए कितनी बेहतरीन बात हो गई है। ये क्या है, टू है और ये ओ एच है, ओ एच का होल थ्राइस है, मतलब ओ एच का होल थ्राइस तीन बार है, ओ एच का होल थ्राइस, ओ एच का होल थ्राइस, ओ एच का होल थ्राइस, होल थ्राइस मतलब तीन ऑक्सीजन तीन हाइड्रोजन, तीन ऑक्सीजन तीन हाइड्रोजन, तीन ऑक्सीजन तीन हाइड्रोजन, ठीक है। और ये क्या है, टू है तो ये दो बार है। अब बताइए तो ये कितने हो जाएंगे, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, टू थ्री जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, कुछ भी बोलिए, ठीक है। सिक्स ये हो गए और ये ऑक्सीजन है, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स ये हो गए, सिक्स प्लस सिक्स हो गए आपके बारह। अब हाँ, अब गिनते हैं हम हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन कितने हैं, तीन, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स हाइड्रोजन है, इधर तो कोई हाइड्रोजन है ही नहीं, ठीक है। बाकी क्या बचा, कार्बन, कार्बन इधर तीन है, इधर क्या है, तीन कार्बन है, क्योंकि इधर तो कोई कार्बन है ही नहीं, तो सेटिस्फाइड हो गया, तीन कार्बन, बारह हाइड्रोजन। और देखिए तो ऐसे रिएक्शन को भी आप सेटिस्फाइड कर सकते हो। आपने रिएक्शन लिख दी, अब आप फटाफट, अगर आपको ऐसे समझ नहीं आ रहा है कि यार ओ एस थ्री कितना है, ऐसे आप, ये मैं बिल्कुल बेसिक लेवल का बता रहा हूँ कि आप अलग अलग तोड़ दो। आप सी ओ, वैसे आप सी ओ टू के हिसाब से देखना चाहिए, लेकिन नहीं समझ आ रहा, सी ओ एस तीन ले लो, ठीक है। तो रिएक्शन सेटिस्फाइड है, तो हमारी रिएक्शन, रिएक्शन सही है, ठीक है। तो यह है इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन, किससे हम कर रहे हैं, पोटाश एलम। अब देखिए फिट करी, हिंदी में भी लिख देता हूँ फिट करी, ठीक है, बहुत काम की चीज़ है, एक बहुत अच्छा एस्ट्रिंजेंट है ये, ठीक है। ये अब आपको आगे पता लगेगा इसको, है इसमें एस्ट्रिंजेंट भी है आपके टॉपिक में, स्पेसिफिकली पोटाश एलम भी है आपके उसमें, ठीक है, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं यूजेस की। यूजेस की क्या बात करें, मैंने क्योंकि इसमें पोटाश है, फिटकरी है, तो एस्ट्रिंजेंट, एस्ट्रिंजेंट, एस्ट्रिंजेंट तो यूज होता है, एज एस्ट्रिंजेंट यूज होता है, antacid में हम पढ़े तो antacid यूज होता है ये, ठीक है। साथ ही साथ, ठीक है, साथ ही साथ ये एक प्रॉब्लम के लिए और यूज होता है जिसे बोलते हैं डायरिया और कोलेरा, हैजा। अब देखिए मैंने क्या बोल दिया, हैजा, ठीक है, बहुत खतरनाक बीमारी है कोलेरा जिसे बोलते हैं, ठीक है। कोलेरा, कोई सोच रहा होगा मुझे कोलेरा की स्पेलिंग नहीं आती इसलिए मैं हैजा लिख रहा हूँ, नहीं आती है मुझे, देखो, ठीक है। और दूसरा है आपका डायरिया, ठीक है, इन चीज़ों के लिए भी ये यूज होता है। अब हम बात करते हैं, अब बहुत इंपॉर्टेंट है, magnesium hydroxide पाउडर, एक ड्रग और है आपकी, ठीक है। अब magnesium hydroxide पाउडर में ज़्यादा कुछ भी नहीं है, इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन वगैरह। इसमें मेन ये है कि इसके इंग्रेडिएंट इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इसके इंग्रेडिएंट याद हो गए ना तो आप पूरा रिएक्शन बना दोगे। कैसे, एक बार मैं इसको पूरा लिख के आपको फिर बताता हूँ। तो ये है आपकी नेक्स्ट ड्रग जिसका नाम है magnesium hydroxide mixture, ठीक है। Magnesium hydroxide mixture, इसमें देखो आप क्या क्या करोगे, सिंपल इंग्रेडिएंट है इसमें, सबसे मेन तो इंपॉर्टेंट इसके इंग्रेडिएंट ही है, इंग्रेडिएंट्स हैं, ठीक है। इसमें क्या है देखो, पहला रहता है मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है, फोर्टी, अभी आपको याद हो रहा है तो ठीक है, ये इसके पर्टिकुलर नहीं याद हो रहा है तो आप इसको स्किप कर सकते हो। खैर, तो इसमें मैग्नीशियम सल्फेट हो रहा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो रहा है, मैग्नीशियम ऑक्साइड हो रहा है, क्लोरोफॉर्म और डीएम वाटर हम इसमें डाल रहे हैं। डीएम वाटर है thousand M L makeup volume. Makeup volume मतलब क्या है, जितना भी हमने ये बनाया हम ये हज़ार एम एल के हिसाब से बना रहे हैं, जो क्वांटिटी हमने ली है हज़ार एम एल के हिसाब से लिए, जितनी क्वांटिटी बची उसमें ऊपर से वाटर ऐड कर देंगे, फिर उसको हज़ार एम एल तक की, मान लो यहाँ पर हज़ार एम एल आ रहा है, ठीक है। अब मान लो हमने यहाँ पर तक क्वांटिटी बना दी, अब ये जितना भी है इसके ऊपर इतना हज़ार एम एल डाल के मेकअप वॉल्यूम कर देंगे, ठीक है, इसे बोलते हैं मेकअप वॉल्यूम, ठीक है।
अब <clears throat> इसकी प्रिपरेशन अगर मैं बताऊं आपको, प्रिपरेशन बहुत लंबी है इसकी, बहुत मैंने नोट्स दे रखे हैं, ठीक है, नोट्स में आपको मिल जाएगी, कहीं पर कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट कीजिएगा मुझे, ठीक है। मेन इसमें जो याद करने वाला मैं ट्रिक जो बता रहा हूँ आपको, वो मैं बता रहा हूँ, वो ये है कि अब देखिए ध्यान से समझिएगा, ये जो बीच के दो हैं, अगर आप इसी सीक्वेंस में इसी सीक्वेंस में से याद कर रहे हैं, आप एक फॉर्मूला इसका बना सकते हैं M S M C D M M S, ठीक है। या आप इसको ऐसे याद नहीं कर रहे हो तो आप इसको याद कीजिए M M S C D. देखिए M M S C D, इसको आप ऊपर लिखो, इसको नीचे लिखो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि आपको बीच के दो लेने हैं। आपको ऐसे समझ नहीं आ रहा है, आप एक काम कीजिए, magnesium sodium hydroxide magnesium oxide है ना, इसको आप मैग्नीशियम ऑक्साइड को यहाँ लिख दीजिए मैग्नीशियम ऑक्साइड, और यहाँ पर लिख दीजिए सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब देखिए, अब आपका फॉर्मूला बन गया। कैसे बन गया, कैसे बन गया, M M S C D. आपने देखा होगा ना, उसकी एम एम एस लीक हो गई, इसकी एम एम एस लीक हो गई। खैर ऐसे बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन याद करने के लिए कुछ भी कुछ भी आप बोल सकते हो। एम एम एस सी डी, ये इसका फॉर्मूला हो गया। अब आपने क्या करना है, इसके बीच का जो एम एस है, अब देखिए ये जो बीच का एम एस है, इन दोनों को पहले मिक्स करना है। जो प्रिपरेशन आप दिखाओगे, आप ये दिखाओगे कि हम इन्हें इन दोनों को मिक्स करा, मतलब वो आप लैंग्वेज नीचे नोट्स हैं, नोट्स में डिस्क्रिप्शन में नोट्स हैं। अब कुछ लोग बोलते हैं कि कहाँ पर नोट्स दिखते ही नहीं, अरे वहाँ पर इतने बड़े अक्षरों में लिखा है, लेक्चर नोट डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है, आप देख लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, क्लिक मारना है, सारा pdf फॉर्म आपके डाउनलोड हो जाएगी। और इतनी बेकार और बे, आ, आ, मेरी गंदी राइटिंग नहीं है कि आपको समझ ना आए। खैर कुछ लोग बोलते हैं pdf बनाओ, मैं pdf नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत कम टाइम रहता है, ठीक है। तो इन दोनों को आपने मिक्स करना सबसे पहले, उसके बाद फिर आप उसमें मिक्स करने के बाद इसे ऐड करोगे, किसे, मैग्नीशियम सल्फेट को ऐड करोगे, ठीक है। मैग्नीशियम सल्फेट को ऐड करने के बाद जो है फिर आप उसमें क्लोरोफॉर्म ऐड करोगे और क्लोरोफॉर्म ऐड करने के बाद उसको स्ट्रेन करोगे आप, ठीक है, स्टीम करोगे, बहुत उसके पूरे प्रोसेस प्रोसेस लिखी गई है, लास्ट में उसमें आप डीएम वाटर डाल दोगे। ऐसे करके आप लिख सकते हो। अगर आपको एग्जैक्ट प्रोसेस याद नहीं हो रही, अब देखिए मैं घोटाले वाली बात बता रहा हूँ, अगर आपको एग्जैक्ट प्रोसेस याद नहीं हो रही है, आप इसे लिखिए, इसे याद करें ना करें, चलो मत करो, याद नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, वैसे कर लीजिए, नहीं याद हो रहा तो छोड़ दीजिए, ठीक है। लेकिन आप प्रिपरेशन में पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज अगर पूरा लंबा लिखोगे इसको तो आपको नंबर दे देगा। आपको एग्जामिनर ये नहीं देखेगा कि किसमें क्या ऐड किया, उसको ये देखेगा कि इसने लिखा हुआ है करके, ठीक है। खैर तो उसके बाद आपने प्रिपरेशन लिख दी इसकी। प्रिपरेशन लिखने के बाद इसका क्या है, आइडेंटिफिकेशन टेस्ट, आइडेंटिफिकेशन टेस्ट में क्या है, जो लिटमस पेपर में ये अल्कलाइन नेचर शो करता है, बेसिक नेचर शो करता है, बेसिक नेचर या अल्कलाइन लिख दो, अल्कलाइन, अल्कलाइन नेचर शो करता है किसमें, मॉइस्ट लिटमस पेपर में, मॉइस्ट लिटमस पेपर। अब देखिए, ठीक है। और यूजेस क्या क्या है, यूजेस भी कोई लिखने की बात है, एस्ट्रिंग ये अपना antacid, मेन antacid, और एक बीमारी में और ये यूज होता है stomach ulcer and stomach cancer. अब देखिए कितनी भयंकर बीमारी है, स्टमक कैंसर, कर्क रोग। अब देखिए मैंने क्या बोल दिया, कर्क रोग, ठीक है। तो स्टमक अल्सर और स्टमक कैंसर के लिए भी ये यूज होता है। तो ये थी आज की ड्रग। आज हमने तीन ड्रग्स पढ़ी हैं। आई होप आपको ये मेरी वीडियो जो है पसंद आई होगी, ठीक है। अगर आपने, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा और मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.